हेलो डियर एवरीवन, मैं सुनीता सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का yare chemistry classes में। और अभी अपने क्लास में करने वाले हैं हम class 11 chemistry chapter 12 organic chemistry से एक टॉपिक है hybridization in carbon compounds. इसके जस्ट पहले मैंने आपको टेट्रावैलेंसी ऑफ कार्बन पढ़ाया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों पे मिलेगा, आप उसे जरूर वॉच कर लें। उसमें मैंने आपको बताया था कि अगले क्लास में मैं आपको hybridization बताऊंगी, ठीक है, कि कार्बन का टेट्रावैलेंसी क्यों होता है वो वहां पे बताया था, जिसमें आपको वर्ड यूज कर लिया गया था कि hybridization होता है, दैट्स वाई कार्बन का जो, आ, कार्बन जो चारों बॉन्ड बनाता है टेट्रावैलेंसी शो करता है, उसका बॉन्ड लेंथ सेम होता है। रीजन क्या है? hybridization. तो आज के क्लास में हम लोग जानने वाले हैं कि hybridization जो कार्बन hybridization शो करता है डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स में, यानी कार्बन का कंपाउंड्स तो आप सभी को पता है ना कि बहुत ज़्यादा होता है, तो हर एक कंपाउंड्स में उसका कैसा hybridization होता है, उस hybridization का क्या असर होता है उसके कंपाउंड्स पे, यानी उसके बॉन्ड लेंथ पे, बॉन्ड स्ट्रेंथ पे, साथ ही साथ उसके केमिकल रिएक्टिविटी पे, ये सब पे कैसे, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी पे कैसे असर डालता है hybridization, ये जानेंगे, ठीक है। जैसे आप आगे जब ये, ये चीज पढ़, ये पार्ट जब आप पढ़ लोगे तो आगे चल के आपको परेशानी नहीं होगी कि अरे अल्केन ने ये काम कैसे किया, अल्कीन ने ये क्या किया, अल्काइन ऐसा कैसे कर सकता है। इन सब का आंसर छिपा है किसमें? hybridization के अंदर, ठीक है। तो बहुत ध्यान से hybridization को समझेंगे और सारा जो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस है सब समझ लेंगे, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। क्लास अच्छी लगे तो क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या है, hybridization in carbon compounds पढ़ेंगे। तो यहाँ जो भी, भी बात होगी वो कार्बन कंपाउंड्स की होगी, यानी ऑर्गेनिक कंपाउंड की बात की जाएगी, ओके। तो अब ध्यान दीजिए क्या है, पहले समझेंगे कि hybridization है क्या। hybridization का मतलब होता है जब आप मिक्स करते हैं किसी दो को तो वो हाइब्रिड कहलाता है ना। तो यहाँ पे देखिए the phenomenon of mixing of orbitals, क्या है, mixing of orbitals of the same atom with slight difference in energies so as to redistribute their energies and give new orbitals of equivalent energy and shape। देखिए इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि क्या कहता है कि वो एक ऐसा फेनोमेनन जिसमें आप मिक्सिंग ऑफ ऑर्बिटल करते हैं of same atom, same atom का ऑर्बिटल मिक्स करेगा with slight difference in energy, मतलब थोड़ा सा डिफरेंस होगा एनर्जी में तभी मिक्सिंग होता है, बहुत ज्यादा का गैप होगा तो मिक्सिंग हो ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो स्लाइट डिफरेंस इन एनर्जी होता है और इससे क्या, so as to redistribute energies and give new orbital, मतलब आपस में रीडिस्ट्रीब्यूट करता है एनर्जीज का और आपको न्यू ऑर्बिटल्स देता है जिसका एनर्जी इक्विवेलेंट होता है और जिसका शेप भी सेम होता है। मतलब क्या कि समझिए, कार्बन के बारे में मैंने आपको बताया था, यहाँ देखिए कार्बन जो है वो एस S P X P Y P Z मिलने से sp3 hybrid orbital बनाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स हुआ है। ये कौन सा ऑर्बिटल है? ये एटॉमिक ऑर्बिटल है, ठीक है। एटॉमिक ऑर्बिटल जब मिलता है तभी आपका क्या है, हाइब्रिड ऑर्बिटल बनता है, ठीक, समझ रहे हैं बात को। तो ये मेरा एटॉमिक ऑर्बिटल है S P X P Y P Z. तो ये एटॉमिक ऑर्बिटल जब मिक्स हुआ तो sp3 ऑर्बिटल बना, क्या कहलाएगा? जो ऑर्बिटल बनेगा वो क्या कहलाएगा? हाइब्रिड ऑर्बिटल कहलाएगा। तो ये जो sp3 देख रहे हैं ये भी चार बनेगा। जितना एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होगा उतना ही sp3, उतना ही हाइब्रिड ऑर्बिटल भी बनेगा। क्लियर हो गया आपको इतना सा? तो ये आपने समझा कि इक्विवेलेंट, और ये जो बना इसमें जो चार sp3 आप बनाएंगे उसका एनर्जी क्या होगा? इक्विवेलेंट होगा और शेप भी सेम होगा, ठीक है। हाइब्रिड ऑर्बिटल का शेप डबल डंबल जैसा होता है, जिसमें एक लूप बड़ा होता है एक लूप छोटा होता है। आपके बुक में आपको दिखाता है इस तरह से बना के, देखिए, और देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऐसे बड़ा सा लूप एक छोटा सा लूप होता है, ये हाइब्रिड ऑर्बिटल का होता है। तो दो दो लूप होता है इसमें, ठीक है। तो ये आपने समझा कि क्या है hybridization का मतलब है mixing of orbitals of the same atoms with slight difference in energy, जो रीडिस्ट्रीब्यूट होता है और आपको ऑर्बिटल्स देता है सेम एनर्जी का और सेम शेप का, जिसे हाइब्रिड ऑर्बिटल के नाम से जाना जाता है। इस पूरे प्रोसेस को hybridization कहा जाता है। अब देखिए कार्बन का कंपाउंड्स होगा तो वो में three types of hybridization show करेगा। कितने टाइप्स शो करेगा? थ्री टाइप्स का करेगा, ठीक है। तो एक होगा sp3, दूसरा होगा sp2 और तीसरा sp। इसके अलावा कोई नहीं शो करेगा। कार्बन आपका तीन तरह का शो करता है, ठीक है। यहाँ देखिए अब क्या है कि कैसे शो करता है, देखिए S और P X P Y P Z सारा मिक्स हो गया, सारा एटॉमिक ऑर्बिटल कार्बन का मिक्स हो गया आउटर मोस्ट सेल का, तो क्या बन गया? sp3 बन गया। अगर आपका मिक्सिंग ऐसा हुआ कि एक s और दो p ऑर्बिटल मिक्स हुआ, एक s और दो p ऑर्बिटल मिक्स हुआ और तो और एक, एक p ऑर्बिटल इधर x y z कुछ भी आप ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कोई भी एक p ऑर्बिटल अनहाइब्रिड रह जाता है, यानी जिसने hybridization में भाग नहीं लिया वो क्या कहलाता है? अनहाइब्रिड। ऑर्बिटल जिसने hybridization में भाग नहीं लिया उसे अनहाइब्रिड करते कहते हैं। तो यहाँ पे आपने क्या देखा, दो, एक एस और दो पी मिलता है तो sp2 बनेगा, क्योंकि एटॉमिक ऑर्बिटल कितना है? तीन है, तो तीन sp2 hybrid orbital भी बनेगा। तीन एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स हो रहा है तो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल भी बनेगा। क्लियर? नाउ देखिए यहाँ पे क्या हुआ, एक एस और एक पी, एक एस और एक पी। यहाँ मैंने पी एक्स लिखा है, अगर आप पी वाई लिखोगे तो भी गलत नहीं है, पी जेड लिखोगे तो भी गलत नहीं है, कोई भी तीनों में से कोई एक आपको यहाँ पे लिखना है, क्योंकि आप सभी को पता है पी ऑर्बिटल जो होता है वो क्या है, एक्स वाई जेड एक्सिस दिखा रहा है, कोई भी यहाँ पे आप ला सकते हैं, ठीक है। तो पी एक्स मैंने लिया है, तो एक एस और एक पी के मिलने से बना तो क्या कहलाएगा, एस पी। और यहाँ पे जो ये दो आप देख रहे हैं वो क्या हो गया, अनहाइब्रिड ऑर्बिटल। क्या हो गया, अनहाइब्रिड ऑर्बिटल। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, हाइब्रिड ऑर्बिटल जो होता है वो ऑलवेज बनाएगा सिग्मा बॉन्ड। क्या बनाएगा, हाइब्रिड ऑर्बिटल जो होता है वो ऑलवेज क्या बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। ये सब आप एकदम ध्यान रखें, हाइब्रिड ऑर्बिटल सिग्मा बॉन्ड, और ये जो अनहाइब्रिड ऑर्बिटल हुआ यही बनाता है पाई बॉन्ड, ठीक है। जहां भी अनहाइब्रिड ऑर्बिटल है वहां पाई बॉन्ड बनेगा, ठीक है। ये हो गया। अब देखिए sp3 का एग्जाम्पल अल्केन हो गया, alkane general formula C N H two N plus two, C N H two N plus two. Example पहला मेंबर कौन है, सी एच फोर मेथेन, ठीक है। उसी तरह से sp2 वाले में क्या है, alkene, general formula C N H two N, ठीक है। पहला मेंबर दो से स्टार्ट होता है, इसमें C two H four carbon number two से स्टार्ट होता है, यहाँ वन से स्टार्ट होगा क्योंकि कार्बन का टेट्रावैलेंसी पूरा हो गया एक से, लेकिन यहाँ पे आप कार्बन नंबर टू से स्टार्ट करेंगे तो C two H four formula पे पुट करें सी टू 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 जा फोर, ठीक है। उसी तरह से अल्काइन का आपका C N H two N minus two formula क्या हो गया, general formula C N H two N minus two. यहाँ भी आपको सी इक्वल्स टू टू लेना है, यानी टू से स्टार्ट करना है, वन से स्टार्ट नहीं करेंगे, टू से स्टार्ट करेंगे। टू ले लिया तो सी टू एच टू हो जाएगा, क्यों, क्योंकि टू टू जा फोर माइनस टू, टू हो गया। इसे कहते हैं इथाइन, इसे कहते हैं इथीन, इसे कहते हैं मेथेन, ठीक है। ये जब हम नॉमेनक्लेचर में आएंगे तो वहां पे और डिटेल में जानेंगे। तो ये आपने बेसिक पहले समझा कि कार्बन मतलब hybridization क्या होता है, हाइब्रिड ऑर्बिटल क्या होता है, किसके मिक्सिंग से बनता है, आपका कार्बन कितने तरह का hybridization शो करेगा। अब जानेंगे एक एक करके कि sp3, अब आप ये जान चुके हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस चीज का, फिर से नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी कॉपी पे। sp3, sp2 और sp। अब जानेंगे कि इनमें से कौन स्ट्रॉन्गर है, है ना, किसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है, है ना, कौन रिएक्टिव ज्यादा होगा, ये देखेंगे, ठीक है। तो देखिए hybridization in carbon compounds, अभी आपने जस्ट देख लिया था कि sp3 होता है, sp2 और sp होता है, ये मैंने आपको बता रखा है। अब देखिए sp3 mainly alkane show करता है, sp2 alkene और sp alkyne. अब देखिए sp3 alkane शो करता है, इसलिए अल्केन को क्या कहते हैं, सैचुरेटेड, क्योंकि उसके पास पाई बॉन्ड नहीं होता है, वो हर एक पूरा का पूरा सिग्मा बॉन्ड होता है उसके पास, तो सैचुरेटेड हो गया। उसी तरह से sp2, अल्कीन में होता है, जिसमें अभी मैंने आपको दिखाया एक अनहाइब्रिड ऑर्बिटल रहता है जो क्या करता है आपका, वो अन वो अनहाइब्रिड है इसलिए पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है, इसलिए ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहलाता है, इसलिए ये रिएक्शन में जल्दी से पार्टिसिपेट करता है टू कम, वो किसके किसके लिए, सिग्मा बॉन्ड बनाने के लिए, ताकि वो कंप्लीट करे अपना सिग्मा बॉन्ड बना ले, पाई को तोड़ के सिग्मा में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। उसी तरह से एसपी अल्काइन इसका एग्जाम्पल था, ये भी अनसैचुरेटेड होता है क्योंकि इसमें तो और दो पाई बॉन्ड पाया जाता है कार्बन कार्बन के बीच में। तो बस क्या करना है, पाई बॉन्ड को ब्रेक करके सिग्मा में कन्वर्ट होने के लिए ये लोग क्या करते हैं, केमिकल रिएक्टिविटी शो करते हैं, रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है, ये आपने समझ लिया। अब आइए sp3, तो यहाँ एस है और पी है, तो इसमें दो तरह का कैरेक्टर भी होता है। इस हाइब्रिड ऑर्बिटल में दो तरह का कैरेक्टर होता है, एस कैरेक्टर और पी कैरेक्टर, क्योंकि sp ही है। तो देखिए ओवरऑल यहाँ पे चार है ना, इसको हंड्रेड अगर माना जाए तो एस कैरेक्टर कितना ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा क्योंकि ये चौथे भाग में है, और पी कैरेक्टर कितना सेवेंटी फाइव परसेंट। उसी तरह से sp2 में आप लेंगे तो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री हो जाएगा और sixty six point six P character, और sp में फिफ्टी फिफ्टी कैरेक्टर हो गया, फिफ्टी परसेंट क्योंकि एस और पी है तो फिफ्टी परसेंट हो गया। अब ध्यान रखिए, ध्यान से समझिए, greater the S character shorter the bond length and stronger will be bond. अब ध्यान देना है क्या हमें कि एस कैरेक्टर जितना ज्यादा होगा, एस कैरेक्टर ज्यादा होगा तो बॉन्ड लेंथ स्ट्रॉन्गर होगा, बॉन्ड लेंथ छोटा होगा, शॉर्टर होगा, छोटा होगा, और अगर बॉन्ड छोटा है तो स्ट्रॉन्गर होगा बॉन्ड। अब इसको समझिए कॉन्सेप्ट से, एस कैरेक्टर ज्यादा है, एस कैरेक्टर ज्यादा है मतलब एस ऑर्बिटल का जो ओवरलैपिंग है वो ज्यादा है, एस कैरेक्टर ज्यादा है यानी एस ऑर्बिटल। एस ऑर्बिटल कैसा होता है, ऐसा गोल होता है एस ऑर्बिटल, और वो न्यूक्लियस के पास होता है, ठीक है, गोल होने के कारण न्यूक्लियस से उसकी नजदीकी होती है, ठीक है। तो क्या है कि एस कैरेक्टर अगर ज्यादा है तो उस, उस, उस पे न्यूक्लियस का पकड़ ज्यादा होगा, जिसके कारण न्यूक्लियस अपनी तरफ खींचेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, यानी ऑर्बिटल ये होगा आपका न्यूक्लियस की तरफ जाएगा, जिसके कारण बॉन्ड क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। आप ऐसे समझें, एस कैरेक्टर ज्यादा है, न्यूक्लियस बीच में होता है, सभी को पता है कि एटम का न्यूक्लियस बीच में होता है और राउंड है, एस कैरेक्टर ज्यादा है तो इसमें रहने वाला इलेक्ट्रॉन क्या होगा, न्यूक्लियस से ज्यादा खिंचाव महसूस करेगा, जिसके कारण बॉन्ड छोटा हो जाएगा, और जब बॉन्ड छोटा होता है तो वो स्ट्रॉन्गर होता है। ये हम सभी जानते हैं कि जितना लंबा बॉन्ड बना देंगे आप वो उतना वीक हो जाएगा, और जितना छोटा बॉन्ड होगा उसका स्ट्रॉन्गनेस उतना ही ज्यादा होता है। इसलिए अगर हम कहें कि बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताइए, बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या हो जाएगा, strength order of bond strength, इसके बारे में अगर हम कहें order of.
Order of bond strength, ठीक है। तो बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो किसका सबसे ज्यादा हो जाएगा, sp का ज्यादा हो जाएगा, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर होगा क्योंकि एस कैरेक्टर ज्यादा है, तो इसका एस कैरेक्टर ज्यादा है तो बॉन्ड छोटा होगा, बॉन्ड छोटा होगा तो स्ट्रॉन्गर होगा, तो ये बॉन्ड स्ट्रेंथ इसका ज्यादा, फिर sp2 का थोड़ा ज्यादा और सबसे कम sp3 का होगा, क्योंकि इसमें सारा का सारा क्या है, इसमें एस कैरेक्टर बहुत कम है, जिसके कारण इसका बॉन्ड लंबा होगा और लंबा होने के कारण स्ट्रॉन्गर नहीं हो पाएगा। ठीक है, आपने दो बातें समझ ली कि एस कैरेक्टर ज्यादा है तो शॉर्टर होगा बॉन्ड और शॉर्टर होगा तो स्ट्रॉन्गर होगा बॉन्ड। क्लियर हो गया। अब आइए सेकंड नंबर पे, greater the S character greater will be electronegativity. क्या है कि एस कैरेक्टर जितना ज्यादा होगा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी उतना ही होगा, यानी कि sp में sp जो ऑर्बिटल होगा वो ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा देन किसके, अदर के। ठीक है, तो एस कैरेक्टर क्यों, वही रीजन वही है, न्यूक्लियस से नजदीक है आपका एस ऑर्बिटल। एस ऑर्बिटल का शेप गोलाकार होता है, स्फेरिकल होता है, जिसके कारण वो न्यूक्लियस को, न्यूक्लियस से अट्रैक्ट ज्यादा होता है। ठीक है, उसके कारण ही इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी ज्यादा हो जाता है। तो ये आपने समझ लिया। ठीक है, अभी आपने क्या क्या समझ लिया, पहला कि एस तीन तरह का हुआ, sp3, sp2, sp। sp3 alkane show करता है जिसको सैचुरेटेड कहते हैं क्योंकि सारा का सारा सिग्मा बॉन्ड होता है। इसमें sp2 है तो अल्कीन है, इसमें क्या होता है एक पाई बॉन्ड होता है, एटलीस्ट वन पाई बॉन्ड होना चाहिए, बाकी सिग्मा चलेगा। इसमें भी एटलीस्ट वन ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए तभी अल्काइन कहलाता है। अब है क्या कि देखिए हाइब्रिड ऑर्बिटल के मिक्सिंग से, ये मैंने बता लिया आपको कि हाइब्रिड ऑर्बिटल जब मिक्स होता है, हाइब्रिड ऑर्बिटल जब ओवरलैपिंग करता है तो वो क्या बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, और अनहाइब्रिड जो होगा वो पाई बनाता है। तो देखिए sp3 का एक एग्जांपल लिया हमने, सी एच फोर मेथेन। ठीक है, तो मेथेन का यहाँ पे क्या है, मैंने आपको बताया कि sp3 चार ऑर्बिटल होता है, एक दो तीन चार, कार्बन का चार sp3 ऑर्बिटल हो गया जो मिक्स हो रहा है हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ, एस ऑर्बिटल के साथ। ठीक है, तो क्या हो गया आपका, कैसा बन गया, इस तरीके का बना, C H H H H जुड़ता है चार तरफ से। यहाँ पे सी क्या होता है, sp3 हाइब्रिड होता है, क्यों, क्योंकि चार सिग्मा बॉन्ड है उसके अराउंड में। ठीक है, तो यहाँ पे चारों सिग्मा कैसे बना ये आपने देखा। उसी तरह से अल्कीन का एग्जाम्पल लिया है, इसको समझिएगा ध्यान से। यहाँ पे क्या है sp2, तो थ्री sp2 बना था, पीछे जो आपको पढ़ाया उसको अगर नोट किया तो उसको देखिए, थ्री sp2 बनेगा क्योंकि एक एस और दो पी के मिलने से बना, तीन एटॉमिक ऑर्बिटल मिला तो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल भी देगा। तो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल, एक दो तीन, इसका भी एक दो तीन, और सब मिक्स होगा किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ। ठीक है, एस ऑर्बिटल के साथ मिक्स हो रहा है। ओके, अब देखिए जहां भी ये मिक्सिंग दिखाया गया है वहां पे समझना है कि पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है।
ठीक है, क्योंकि ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा, बॉन्डिंग तो करेगा ना, बॉन्डिंग के लिए दो इलेक्ट्रॉन तो चाहिए। अब यहाँ समझिए, ये जो पी जेड था, इस पी जेड को मैंने अनहाइब्रिड रखा था, है ना, वहां पे। तो अनहाइब्रिड मतलब क्या हो गया कि ये आपका जैसे डबल लूप में आता है पी ऑर्बिटल का स्ट्रक्चर जो होता है, शेप जो होता है, उसके हिसाब से पी ऑर्बिटल ये हो गया। इसका मिक्सिंग कैसे हो रहा है देखिए, एक ये इस प्लेन के अबव, इस प्लेन के बिलो, तो ये जो बना ये सिग्मा बॉन्ड, इसलिए क्योंकि ये किसके ओवरलैपिंग से बन रहा है, हाइब्रिड ऑर्बिटल के मिक्सिंग से बन रहा है, इसलिए ये सिग्मा बॉन्ड हो गया। ठीक है, यहाँ भी हाइब्रिड ऑर्बिटल और एस ऑर्बिटल मिला है, हेड ऑन ओवरलैपिंग हो रहा है, हेड ऑन ओवरलैपिंग हो रहा है, एक्सियल ओवरलैपिंग है, जिसके कारण वो भी क्या है, सिग्मा बॉन्ड ही है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि ये जो पी जेड पी जेड का ओवरलैपिंग हुआ, ये अबव द प्लेन और बिलो द प्लेन हुआ, जिसके कारण ये कमजोर बॉन्ड होता है। पाई बॉन्ड क्या होता है, weak bond and sigma bond होता है। तो इस तरीके से बनता है, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास रहता है, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास, दोनों मिक्सिंग करके पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन आपको देता है, जो आप कैसे दिखाते हैं इस तरीके से। सी देखिए, सी सिग्मा बॉन्ड से जो बनना था वो बन गया, ऊपर आधा आधा नीचे, ये दोनों पाई बॉन्ड को दिखाता है, जो कि आप डायरेक्टली कैसे बना देते हैं, सीधा सीधा आप बना लेते हैं ऐसे, है ना। तो ये हो गया एक सिग्मा बाकी पाई, जहां भी मल्टीपल बॉन्ड है वहां एक ही सिग्मा होगा, बाकी सब पाई होगा। ठीक है, जहां भी आपका सिग्मा बॉन्ड, सॉरी, जहां भी मल्टीपल बॉन्ड है वहां एक सिग्मा बाकी पाई होता है। ठीक है, उसी तरह से यहाँ आ जाइए sp, तो यहाँ आप देख रहे हैं कि sp ऑर्बिटल मिक्स हो रहा है, एक दो एक दो, दोनों कार्बन का दो है, फिर यहाँ पे मिक्स हो गया। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं आप कि P Y P Z, P Y P Z, ये दोनों का अनहाइब्रिड रह गया। तो दोनों अनहाइब्रिड जब मिक्स करेगा तो दो पाई बॉन्ड बनाएगा, क्योंकि एक अनहाइब्रिड से एक पाई बॉन्ड, तो दो अनहाइब्रिड से दो पाई बॉन्ड। तो बस देखिए पी वाई मिक्स हुआ पी वाई के साथ, और पी जेड, पी जेड है ये, पी जेड सॉरी ये, अच्छा चलिए उसमें कोई दिक्कत नहीं है, किसी को भी आप मान सकते हैं, लेकिन मिक्सिंग दिखाना होगा। अगर पी वाई ये है तो पी वाई को यहाँ मिक्स कीजिए, और पी जेड ये है तो पी जेड को इसके साथ, रुकिए इसको ठीक करना होगा, ठीक है, इसको ठीक कीजिए, ऐसे कीजिए, ठीक है। ये पी वाई मान लो, इसको पी जेड मान लो, तो पी वाई, ये पी वाई है हमारा, ठीक है, पी वाई, तो पी वाई का ओवरलैपिंग पी वाई के साथ ही दिखाना है, और पी जेड ये है और ये हमारा पी जेड है, ये वाला, ये जो तिरछा है ये पी जेड है, तो हम इसको ओवरलैप करेंगे, इसको पी जेड को पी जेड के साथ, ये ध्यान रखिएगा।
ये गलत होने से फिर गलत हो जाता है, ठीक है। आप मिक्सिंग अगर कर रहे हैं तो पी वाई को पी वाई के साथ मिक्स कीजिए, पी जेड को पी जेड के साथ ही मिक्स करना होता है। तो ये पी जेड और ये पी वाई, आपने आप देखा सही हो गया। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या एक, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास, फिर दूसरे के पास भी एक इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉक में रहेगा, दोनों मर्ज करेगा तो क्या बनाएगा, ऐसा बनाता है ना ट्रिपल बॉन्ड। क्यों? क्योंकि एक तो यहाँ से सिग्मा बन ही जाएगा, एस पी एस पी से सिग्मा बन गया तो सिग्मा बॉन्ड, और ये दोनों अनहाइब्रिड ऑर्बिटल से दो पाई बॉन्ड, तो एक सिग्मा एक पाई एक पाई, ठीक है। तो यहाँ पे एक सिग्मा और दो पाई हो गया। अगर टोटल सिग्मा बॉन्ड की बात करता है, आपके क्वेश्चन में आता है कि टोटल सिग्मा बॉन्ड काउंट करो, टोटल पाई बॉन्ड काउंट करो, इसमें टोटल सिग्मा कितना, एक दो और एक तीन, तीन सिग्मा बॉन्ड, ऐसे ही काउंट होता है, ठीक है। मतलब सब चीज समझा दिया है आपको, बस लेक्चर को ध्यान से सुनिए और क्वेश्चन बनाइए, ठीक है। यहाँ तीन सिग्मा हो गया और पाई कितना, एक पाई बॉन्ड हो गया। तो इस तरीके से आप यहाँ पे भी बता सकते हैं कि इसमें कितना सिग्मा, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा, पांच सिग्मा, टोटल कितना, पांच सिग्मा, और पाई तो एक ही है, ठीक है। तो यहाँ ध्यान क्या देना था, मल्टीपल बॉन्ड है तो उसमें एक ही सिग्मा है, अगर दो के बीच मल्टीपल बॉन्ड बनेगा तो एक सिग्मा, बाकी सब पाई, और बाकी जो सिंगल सिंगल है वो सिग्मा है, जो सिंगल है वो क्या है, सिग्मा है, ओके। इस तरीके से आपको हाइब्रिड ऑर्बिटल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं आपके बुक में उन सारी बातों को बता दिया गया है यहाँ पे। अब आप क्या कर सकते हैं, आप एग्जाम्पल्स क्वेश्चन सॉल्व करिए जिसमें आपको sigma, number of sigma bond, number of pi bond पूछ रहा है, या नंबर कि बताइए कि इसमें hybridization कैसा है कार्बन का। तो बस क्या करना है आपको, सिग्मा बाउंड बॉन्ड काउंट करना है, उसके अकॉर्डिंग बोलना है। जैसे देखिए अगर यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड कितना है, एक दो तीन चार, तो क्या बोलेंगे, एक एस हो गया तीन पी, तो क्या हो गया sp³, क्या हो गया sp³। उसी तरह से इसको देखो, इसको देखने से क्या दिख रहा है कि एक, एक सिग्मा, दो सिग्मा और तीन सिग्मा, मात्र तीन सिग्मा। पाई बॉन्ड को hybridization में काउंट नहीं करते हैं, पाई बॉन्ड को hybridization में काउंट नहीं करते। ओके क्लियर। तो तीन सिग्मा है मेरा, ठीक है, तो तीन सिग्मा मतलब एक एस होगा और दो पी होगा, sp², ठीक है। ये भी sp² और ये भी एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, sp², क्लियर। आगे बढ़िए, इसमें चलिएगा तो देखिए कैसे था, यहाँ पे तीन बॉन्ड है ना ऐसे, तो इस कार्बन को देखिए कितना सिग्मा बॉन्ड होगा, एक सिग्मा, दो सिग्मा, एक सिग्मा, दो सिग्मा, एक एस और पी, तो sp बन गया। यहाँ पे एक सिग्मा, दो सिग्मा, तो sp। इसी तरीके से आपके पास दिया हुआ है बुक में उस क्वेश्चन का स्ट्रक्चर लिखिए और सिग्मा कार्बन के अराउंड कितना सिग्मा बॉन्ड है उसको काउंट कीजिए, उसके अकॉर्डिंग देख लीजिए कि एस और कितना पी मिलने से वो बना होगा, उसके हिसाब से बता दीजिए कि कैसा hybridization है। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन, ये जो क्लास हुआ है इसका समझ में आया हो कि किस तरीके से इससे क्वेश्चन होता है, इसमें क्या-क्या बातें आपने सीखी हैं, उन बातों को ध्यान रखिए, क्योंकि बेसिक जब आप पढ़ते चले जाते हैं ना तो एडवांस लेवल पे जब आप पहुंचेंगे तो बहुत ईजिली आप उसको समझ पाते हैं, उसको आप ये कर पाते हैं, एब्जॉर्ब कर पाते हैं। ठीक है, इस आशा के साथ, इस उम्मीद के साथ कि ये लेक्चर क्लास भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो और आप इसे अच्छे से समझ सकें। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.